Dhanbad से बीजेपी सांसद पशुपति नाथ सिंह ने अपने संसदीय क्षेत्र के एक नहीं बल्कि दो गांवों को गोद लिया है, जरीमुड़ी और कासापाड़ा। हमारी टीम इन दोनों गांवों में सांसद जी द्वारा कराए गए विकास का जायजा लेने पहुँची। ये हैंडपंप देख रहे हैं आप, और अब ये कुआँ देखिए। सांसद जी द्वारा गोद लिए दोनों गांवों में करीब एक हज़ार परिवार रहते हैं। वो सभी लोग पानी की जरूरतों को पूरा करने के लिए इसी एक हैंडपंप और कुएँ पर निर्भर हैं। हमसे बातचीत में लोगों ने बताया कि उनके यहाँ पानी सबसे बड़ी समस्या है।
चलिए ठीक है। आप रहिए साथ।
पीने के लिए पानी है नहीं, खेती और सिंचाई के लिए पानी कहाँ से आएगा।
আমাদের জলের সুবিধা নাই, আমাদের লাইন নাই, আমাদের গ্যাস কই, আমরা এই ঝুড়ি ঝাঁটিতে ভাত রাঁধছি তো।
पानी का थोड़ा सुविधा चाहिए, जैसे थोड़ा बहुत खेती बाड़ी है तो उसमें थोड़ा पानी देंगे तभी ना कि खेती बाड़ी सब कुछ होगा। तो हम लोग को कुछ सेवा ही नहीं है तो खेती बाड़ी कैसे होगा।
पानी एक ठो चापाकल है, उसी से हम लोग पूरे गाँव वाला खाते हैं।
ज़्यादातर जो है पानी का दिक्कत है, घर का दिक्कत है, गैस का दिक्कत है और यहाँ पर श्रम का सबसे ज़्यादा दिक्कत है। पानी अगर मान लीजिए कि पानी यहाँ बारिश हुआ तो हुआ खेती बाड़ी, यहाँ एक भी नलकूप नहीं लगाया गया, चापाकल जितना है खराब है, सिर्फ एक चापाकल चालू है।
यहाँ की महिलाओं ने बताया कि उनका पूरा दिन पानी की व्यवस्था करने में ही निकल जाता है। इतना ही नहीं, क्योंकि बच्चे भी पानी भरते हैं, इसीलिए कभी-कभी उनका स्कूल भी छूट जाता है।
पानी का दिक्कत है, पानी कभी कभी दिक्कत होता है तो हम लोग दूर से लाते हैं पानी। दूर से लाते हैं, काम पानी उनी भरते हैं, बच्चा स्कूल जाता है तो पानी उनी के चक्कर में बच्चा भी नहीं जा पाते हैं, काहे कि बाल बच्चा सबको मिलकर भरते हैं।
हमने आपको सांसद जी के गोद लिए गाँव का हाल दिखाया। अब फैसला हम आप पर छोड़ते हैं। अब आप तय कीजिए कि अपने गोद लिए गाँव के बारे में सांसद जी के दावे सही हैं या गाँव वालों की पीड़ा सच्ची है।